अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब लोग खैरियत होंगे। This is Noman and you are watching the famous Saudi Arabia YouTube channel. This is your Engr Tech channel. तो गाइस, जो लोग चैनल पर नए वो लोग जल्दी से जाकर मेरे चैनल कर दीजिएगा सब्सक्राइब, लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर में कर दीजिएगा। तो आज आप लोगों के साथ एक न्यूज़ शेयर करने वाला हूँ, वो है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी Saudi Arabia से जा चुके हैं छुट्टी पे और इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो उन लोगों के लिए अभी कुछ परेशानी चल रही है। मीन के Saudi Arabia ने बहत्तर घंटे का टाइम दिया था कि आप लोग जो छुट्टी पर गए हैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल में, बहत्तर घंटे के अंदर अंदर वो लोग वापस आ जाएं। तो गाइस, कल से Saudi Arabia दो हफ्तों के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट बैन करने जा रहा है और ये श्योर है बिल्कुल, मैं बड़े ज़िम्मेदारी के साथ इस बात को आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और Saudi Arabia, फिर आपको बता दूँ, कल से पंद्रह तारीख है, पंद्रह मार्च से Saudi Arabia दो हफ्तों के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को बैन करने जा रहा है। और अब बात करते हैं कि Saudi Arabia ने ऑलरेडी बहत्तर घंटे दिए हैं, जो लोग Saudi Arabia में हैं और जो लोग छुट्टी पर जा चुके हैं, जो लोग छुट्टी पर जा चुके हैं और बहत्तर घंटे के अंदर वो वापस आना चाहते हैं और आ जाएं। नंबर दो, जो लोग यहाँ पे उम्रा करने के लिए हैं वो बहत्तर घंटे के अंदर यहाँ से जाना चाहते हैं तो चले जाएं। बाद में अब पंद्रह दिन के लिए ये ऑफिशियली इन्होंने अनाउंस कर दिया कि पंद्रह दिन के लिए बैन करने जा रहे हैं इंटरनेशनल ऑल फ्लाइट्स को। तो फिर आप तो जो यहाँ पे हैं वो वो तो अपने मुल्कों में नहीं जा सकते, और जो अपने मुल्कों में है इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में, वो यहाँ नहीं आ सकते क्योंकि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स इन्होंने अभी कैंसिल कर दी हैं कल से पंद्रह तारीख में, श्योर है। और इसका यार मैं आपको रेफरेंस भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा प्रूफ के तौर पर, और आप वहाँ पे भी जाकर देख सकते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं कि जो लोग ऑलरेडी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में हैं तो वो अब बहत्तर घंटों के अंदर काफ़ी लोग तो आ चुके हैं, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं आ पा रहे। What is the reason? ये रीज़न ये है कि अभी आपको पता है कि चोर बाजारी तो आम है, माशाल्लाह से हमारे मुल्कों में इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है तो रेट्स एकदम से हाई हो जाते हैं। तो एयरलाइंस ने क्या किया कि रेट्स को एकदम से इतना हाई कर दिया कि जो तीस हज़ार रुपये की टिकट थी, जो चालीस और पचास हज़ार रुपये की टिकट थी, वो एकदम से बढ़ के एक लाख रुपए तक उन्होंने टिकट्स कर दिया। जो कि एक एवरेज पर्सन है वो कैसे एक लाख रुपए का टिकट या अस्सी हज़ार रुपये का टिकट, ये मैं लमसम बात कर रहा हूँ, वो कैसे इतनी पेमेंट करके अब इधर Saudi Arabia में आ सकता है। तो गाइस Saudi Arabia ने ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया है इंसानी हमदर्दी की बना पर। यार इस बात के लिए तो आपको Saudi Arabia को अप्रिशिएट करना पड़ेगा, बाकी बातें तो अलग की हैं, इस बात पर आपको Saudi Arabia को अप्रिशिएट करना चाहिए। Saudi Arabia ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इस्तिस्ना दे दिया है। अब गाइज आपको पता नहीं होगा कि ये इस्तिस्ना क्या है, तो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि ट्विटर पर एक आदमी ने ये सेम क्वेश्चन जो अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, वो ट्विटर पर एक आदमी ने सेम क्वेश्चन जवाबदार के साथ में डिस्कस किया। उसने ये क्वेश्चन किया कि भाई बहुत सारे लोग तो ऑलरेडी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में और रेट्स इतने ज़्यादा डबल होने के बावजूद वो तो एक तो टिकट परचेज नहीं कर सकते, दूसरा फ़्लाइट्स नहीं है। आप इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पंद्रह तारीख से बंद करने जा रहे हैं और बहत्तर घंटे का टाइम भी दे रहे हैं तो how can possible कैसे मुमकिन हो सकता है कि वो लोग आपकी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स भी बंद होने जा रही हैं और बहत्तर घंटे का आपने टाइम भी दिया है तो वो कैसे वो जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में जो लोग छुट्टी के लिए गए वो कैसे वापस आएँ? तो ये सवाल एक बंदे ने किया जवाज़ात से ट्विटर पर। जवाज़ात ने उसको जवाब दिया कि हम लोग इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर उन लोगों को जो कि इस हुक्म से पहले, इस हुक्म से पहले छुट्टी पे गए हुए हैं, उन लोगों को हम इस्तिस्ना देंगे। मीन्स के वो लोग जो कि ऑलरेडी उधर मौजूद हैं, अब उनको ज़रूरत नहीं है बहत्तर घंटे के अंदर आने की। यार ये मैं एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आपके साथ ये बात शेयर कर रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी ये क्वेश्चन किया, पढ़ा, फिर आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। तो उन्होंने क्लियरली बता दिया कि जो लोग नहीं आ सकते ना ठीक है, वेल एंड गुड, वो बहत्तर घंटे के अंदर आ जाएं, लेकिन कल से तो वैसे ही ये फ़्लाइट्स बंद होने जा रही है। रेट्स महंगे होने की वजह से या टिकट अवेलेबल ना होने की वजह से तो उन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। Saudi Arabia ने ऐलान कर दिया है, अनाउंसमेंट कर दिया है कि जो लोग इस हुक्मनामे से पहले, इस पाबंदी से पहले छुट्टी पर गए हुए थे, अगर उन लोगों का वीज़ा एक्सपायर होने वाला, मीन्स अकामा एक्सपायर होने वाला है, नंबर दो अगर उनका खरूज ख़त्म होने वाला है, आप लोगों को पता है कि खरूज की जो डेट दी होती है उसके बाद आप एंटर ही नहीं हो सकते Saudi Arabia में। और नंबर तीन, जिन्होंने इस हुक्म और इस पाबंदी से पहले अप्लाई किया न्यू वीज़ा के लिए और उनका न्यू वीज़ा अप्लाई हो चुका है, तो ये तीनों किस्म के लोगों को वैसे तो बहत्तर घंटे के अंदर आ जाना चाहिए, लेकिन टिकट्स बहुत ज़्यादा महंगे हैं और फ़्लाइट्स ही अभी बंद हो चुके हैं इंटरनेशनल कल से पंद्रह से, और उसके बाद तो अगर टिकट मिल भी जाए तो तभी वो नहीं आ सकते। फर्स्ट ऑफ ऑल अभी आपने टिकट परचेज नहीं करना। कल पंद्रह मार्च को इंटरनेशनल फ़्लाइट Saudi Arabia ने कंफर्म्ड पंद्रह दिन के लिए बंद कर दी हैं, दो हफ्तों के लिए बंद कर दी हैं, तो टिकट आपका वेस्ट जाएगा, टिकट मत लीजिएगा। और ये ऑफिशियली मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, और बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आपको बता रहा हूँ मैं। तो किसी भी किस्म की टेंशन और परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह दिन तक इनका वेट करें और इनकी न्यू अनाउंसमेंट का इंतज़ार करें कि इनका क्या नया ऐलान होता है। और एक और मिस्टेक आप लोगों ने नहीं करनी कि इन्होंने अभी बताया कि हम लोग पंद्रह मार्च से दो हफ्तों के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद करने जा रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि दो हफ्तों के बाद आप फ़ौरन टिकट परचेज़ कर लो, ऐसा नहीं करना। क्या पता ये पंद्रह दिन से बीस दिन भी कर सकते हैं, ये डिपेंड कर रहे हैं कोरोना वायरस के ऊपर। अगर दुनिया ने इसके ऊपर कंट्रोल पा लिया तो ठीक है, अगर कंट्रोल ना हुआ तो ये मज़ीद एक्सटेंड भी कर लेंगे। तो आपने जब तक कोई Saudi Arabia की जानिब से अनाउंसमेंट नहीं होती आपने टिकट परचेज नहीं करना। उन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही ये पाबंदी हटेगी तो वो लोग बिना अपने कफ़ील से परमिशन लिए, बिना कोई एप्लीकेशन दिए आराम से Saudi Arabia आ सकते हैं। तो Saudi Arabia की ये जो पाबंदी इसके हटने के बाद आप फ़ौरन से पहले यहाँ पर आ जाएं Saudi Arabia में और आपको किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये ऑटोमेटिक अपडेट कर देंगे और मज़ीद कोई नई अनाउंसमेंट अगर आएगी तो मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह शेयर करता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।